आज का हमारा टॉपिक रहेगा film technology. Film technology emerging form of literature से लिया गया है। इस टॉपिक के अंदर हम कवर करेंगे camera, sound recording and editing, special effects, distribution platforms, 3D and VR technology, lighting, animation techniques, editing softwares, projection technology, advancement in equipments. Film technology से मुराद है with the passage of time जैसे जैसे टेक्नोलॉजी डेवलप हुई है, एडवांसमेंट्स आई हैं, उसी तरीके से literature के अंदर जो फिल्म प्रोड्यूस किए जाते हैं उनमें भी डिजिटल टूल्स का इस्तेमाल किया जाने लगा है। तो film technology के अंदर हम कुछ टूल्स, टेक्निक्स, इक्विपमेंट्स और एडवांसमेंट्स को देखते हैं जो डिजिटल मीडिया के हवाले से फिल्म की creation, production, editing, distribution and exhibition में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ये एक टेक्निकल एस्पेक्ट है जिसके अंदर हम पूरी की पूरी फिल्म मेकिंग प्रोसेस को देखते हैं कि एक फिल्म किस तरीके से बनता है। film technology के एलिमेंट्स को पढ़ते हुए हमें पता चलेगा कि फिल्म के अंदर टेक्नोलॉजी का क्या किरदार है। नंबर वन हमारे पास आता है कैमराज। एक फिल्म की क्रिएशन में कैमराज का बहुत अहम किरदार है, क्योंकि ट्रेडिशनल फिल्म्स के अंदर जो कैमराज का इस्तेमाल था उनके अंदर हाई रेजोल्यूशन का इस्तेमाल नहीं किया जाता था, क्योंकि उस वक्त टेक्नोलॉजी के अंदर इतनी ज़्यादा एडवांसमेंट नहीं आई थी। ब्लैक एंड वाइट पिक्चर्स का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन इस डिजिटल दौर में with the passage of time technology के अंदर जो एडवांसमेंट आई है उसके ज़रिए से कैमरा एंगल, कैमरा मूवमेंट को बेहतरीन रखा जाता है एक फिल्म की क्रिएशन में, उसके प्रोडक्शन में। नंबर टू पर हमारे पास लाइटिंग आता है। लाइटिंग से मुराद है एक मूवी के अंदर हाई लाइटिंग का इस्तेमाल होता है, लो लाइटिंग का इस्तेमाल होता है। जो हाई लाइटिंग है वो हैप्पीनेस को शो करती है, जो लो लाइटिंग है वो सैड मोमेंट्स को शो करती है। तो एक मूवी के अंदर, एक फिल्म के अंदर प्रॉपर लाइटनिंग टेक्निक्स का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि हम उसके मूड को सेट कर सकें, उसके कैरेक्टर्स को हाईलाइट करें, उस मूवी के अंदर विजुअल इम्पैक्ट्स को क्रिएट करें। फॉर एग्जांपल, एक फिल्म के अंदर लो लाइटनिंग का इस्तेमाल किया गया है एक कैरेक्टर को दिखाने के लिए जो कि एक माउंटेन पर बैठा है, वो वहाँ पर अकेला है। तो यहाँ पर जो लाइटनिंग का इस्तेमाल किया जाएगा वो बिल्कुल लो होगा ताकि उसके सैडनेस को व्यूअर्स तक, ऑडियंस तक सही तरीके से पहुँचाया जाए। इसी तरीके से अगर एक कपल के दरमियान में रोमांटिक सीन हो रहा है तो वहाँ पर जो लाइटनिंग है वो काफ़ी ज़्यादा हाई रखी जाएगी ताकि उनके हैप्पीनेस को शो किया जा सके। नंबर थ्री पर हमारे पास साउंड रिकॉर्डिंग एंड एडिटिंग आता है, जिससे मुराद है कि हमने अपने फिल्म के अंदर ना सिर्फ विजुअल रिप्रेजेंटेशन का इस्तेमाल देखना है बल्कि ऑडियो रिप्रेजेंटेशन का भी ध्यान रखना होता है। एक फिल्म के अंदर जो हमारा ऑडियो टेक्नोलॉजी है उसके ज़रिए से हमने क्लियर वॉइसेस को रखना होता है, हमारे डायलॉग्स क्लियर होने चाहिए, उनके अंदर कोई एरर नहीं होना चाहिए। इसी वजह से हम उनको जब सेट पर रिकॉर्ड कर लेते हैं तो बाद में जाकर एडिट करते हैं। जो हमारे अननेसेसरी डायलॉग्स होते हैं हम उनको वहाँ से मिटा देते हैं। हम काफ़ी ज़्यादा डायलॉग्स को मिक्स करते हैं क्योंकि कुछ डायलॉग्स पहले रिकॉर्ड होते हैं, कुछ बाद में होते हैं। फिर जाकर हम उनके अंदर इफ़ेक्ट्स डालते हैं ताकि जो हमारे ऑडियंस है उनको वो अच्छा लगे, उनको वो अट्रैक्टिव लगे। मिसाल के तौर पर एक मूवी के अंदर एक रोमांटिक सीन दिखाया जा रहा है तो उसके अंदर उस रोमांटिक सीन को तड़का लगाने के लिए, ऑडियंस के इमोशंस को जगाने के लिए उसके अंदर एक रोमांटिक सॉन्ग चलाया जाएगा। अगर कोई सैड सीन दिखाया जा रहा है, कोई डेथ दिखाई जा रही है तो एक सैड जो है ना म्यूज़िक चलाया जाएगा। एक हॉरिफिक सीन दिखाया जा रहा है, एक टेरिफिक सीन दिखाया जा रहा है हॉरर को ऑडियंस के अंदर जगाने के लिए, तो उसके अंदर जो म्यूज़िक चलाया जाएगा वो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस होगा जो सिचुएशन की डिमांड होगी। तो according to the situation demand movies के अंदर साउंड इफ़ेक्ट्स का इस्तेमाल किया जाता है ताकि ऑडियंस के अटेंशन को कैप्चर किया जा सके। नंबर फोर पर हमारे पास एडिटिंग सॉफ्टवेयर आते हैं, जिससे मुराद है डिजिटल टूल्स का इस्तेमाल करते हुए एक फिल्म मेकर अपने फिल्म के सीन्स को कट कर सकता है, अरेंज कर सकता है, उनके फुटेज को इन्हेंस कर सकता है। क्योंकि ये फिल्म मेकर्स को अलाउ करते हैं कि वो अपने स्टोरी टेलिंग को बेहतरीन कर सकें, उसको एक फ़्लो के अंदर ऑडियंस तक पहुंचाएं, उसके अंदर जो ट्रांजिशंस हैं वो भी सीमलेस हों ताकि ऑडियंस के लिए ये अट्रैक्शन का बायस बन सकें, ये बग़ैर किसी एरर के ऑडियंस तक पहुंचाए जाएं। नंबर फाइव पर हमारे पास स्पेशल इफ़ेक्ट्स आते हैं, जिससे मुराद है कि टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट्स का इस्तेमाल करते हुए एक मूवी के क्रिएशन को बेहतर बनाना, उसके अंदर कुछ विजुअल इफ़ेक्ट्स का डालना, उसके अंदर कंप्यूटर जनरेटेड इमेजरी का इस्तेमाल करना ताकि हमारी स्टोरी टेलिंग बेहतर हो सके, ताकि हम लोगों को वो दुनिया दिखा सकें जो वो देखना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर हैरी पॉटर सीरीज़ के अंदर जो दुनिया दिखाई जाती है वो एक फिक्शियस वर्ल्ड है, उसके अंदर कंप्यूटर जनरेटेड इमेजरी का इस्तेमाल किया गया है ऑडियंस के अट्रैक्शन को कैप्चर करने के लिए। नंबर सिक्स पर हमारे पास एनिमेशन टेक्निक्स आते हैं, यानी एक मूवी के अंदर हमने कौन से एनिमेटेड टेक्निक का इस्तेमाल किया है, किस तरह का स्टाइल अपनाया है, कौन से मेथड यूज़ किए हैं। क्योंकि जो ट्रेडिशनल फिल्म्स होती थी उनके अंदर हैंड ड्रॉन एनिमेशन का इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन जो अब मूवीज़ के अंदर एनिमेशन का इस्तेमाल किया जाने लगा है, वो कंप्यूटर जनरेटेड एनिमेशन है। इन सब का मकसद होता है क्रिएटिव पॉसिबिलिटीज़ को एक्सपेंड करना। फॉर एग्जांपल, बच्चों के लिए जो एनिमेटेड मूवीज़ बनाई जाती हैं जिनके अंदर जानवरों को ज़बान दी जाती है। नंबर सेवन पर हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन प्लेटफॉर्म्स आते हैं, जिससे मुराद है streaming services, online platforms, digital distribution ने इतनी ज़्यादा तरक्की कर ली है कि उसके ज़रिए से हम एक ही टच के अंदर पूरी दुनिया के ऑडियंस के साथ अपना फिल्म शेयर कर सकते हैं। नंबर एट पर हमारे पास प्रोजेक्शन टेक्नोलॉजी आता है, जिससे मुराद है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए सिनेमा के अंदर मूवीज़ को दिखाना। तो इसके अंदर डिजिटल प्रोजेक्टर शामिल हैं, आई एम ए एक्स शामिल है, जिसके ज़रिए से व्यूइंग की एक्सपीरियंस को काफ़ी ज़्यादा बेहतर बनाया जाता है। नंबर नाइन पर हमारे पास three D and V R technology आता है, जिससे मुराद है अपने मूवीज़ के अंदर थ्री डी एनिमेशन का इस्तेमाल करना, वर्चुअल रियलिटी का इस्तेमाल करना। वर्चुअल रियलिटी से मुराद है कुछ टेक्नोलॉजिकल टूल्स का इस्तेमाल करते हुए कुछ मूवीज़ के बैकग्राउंड को टोटली चेंज कर देना, एक ऐसी दुनिया दिखाना जो हकीकत में एग्जिस्ट नहीं करता लेकिन वो बिल्कुल रियल लगता है जब हम उसे देखते हैं। तो इसके ज़रिए से हमें एक वास्ट एक्सपीरियंस मिलता है। एक मूवी के अंदर स्टोरी टेलिंग बाउंड्रीज़ को अनलिमिटेड कर देता है, जो ऑडियंस की इंगेजमेंट को उस मूवी के साथ जोड़े रखता है। नंबर टेन पर हमारे पास एडवांसमेंट इन इक्विपमेंट आता है, जिससे मुराद है टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से हमारे जो इक्विपमेंट्स हैं उनके अंदर भी बहुत बड़ी चेंज आई है। जैसे कि हम एरियल शूट्स के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल करते थे, अब हम स्टेबलाइज़र्स का इस्तेमाल करते हैं स्मूथ कैमरा मूवमेंट्स के लिए। तो इस तरीके से जो हमारे डिफरेंट इक्विपमेंट्स हैं वो भी एडवांस हो गए हैं टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से। उन्होंने हमारे सिनेमाटोग्राफी और विजुअल स्टोरी टेलिंग को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव किया है। इस टॉपिक को कंक्लूड करते हुए हम ये कह सकते हैं कि टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से हमारी फ़िल्म की क्रिएशन, उसकी नरेशन, उसकी विजुअल क्वालिटी, उसके हवाले से ईच एंड एवरीथिंग को टेक्नोलॉजी ने चेंज करके रख दिया है। और जिस तरीके से टेक्नोलॉजी के अंदर मज़ीद चेंजिंग्स आती जा रही हैं, उसी तरीके से जो हमारी फ़िल्म है वो भी चेंज होती जा रही है। तो हमारा जो ओवरऑल सिनेमैटिक एक्सपीरियंस है उसके ऊपर film technology ने एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस छोड़ा है।